सब्सक्राइब करिए मेरे चैनल को और नोटिफिकेशन बेल को दबाइए लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए।
Hello friends, welcome back to my channel consult with Hamida. आज मैं बात करने वाली हूँ कि अगर छोटे बच्चे को एलर्जी है, स्किन एलर्जी, किसी वजह से उसको रैशेज़ हो गए हैं या महीन दाने सफ़ेद कलर के या रेड कलर के निकल आए हैं, तो उसके लिए क्या करना चाहिए। इस पर मैं वैसे तो कई वीडियो बना चुकी हूँ और उसमें मैंने ये बताया कि आप उसके लिए एलोवेरा जेल का यूज़ कर सकते हैं। तो उस पर कई लोगों ने कमेंट्स करके पूछा है कि क्या एलोवेरा जेल का यूज़ सर्दियों में कर सकते हैं, बच्चे को कोई नुकसान तो नहीं करेगा, और इसको कितने मंथ्स के बच्चे को लगा सकते हैं। तो आज मैं इसी topic पे बात करने वाली हूँ कि एलोवेरा जेल आप अपने बच्चे के ऊपर यूज़ कर सकते हैं और अगर यूज़ कर सकते हैं तो उसको आप किस तरह से यूज़ कर सकते हैं कि आपके बच्चे को नुकसान ना करे। तो सबसे पहले तो मैं आपको एलोवेरा जेल बनाना बता देती हूँ कि आपको उसको किस तरह से बनाना है। वीडियो शुरू करने से पहले मैं एक रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ आपसे कि मैंने अपना एक नया चैनल बनाया है Women circle के नाम से, आप वहाँ पे एक बार विज़िट ज़रूर करिएगा और वहाँ पे आप लोगों से रिलेटेड बहुत ही अच्छी अच्छी वीडियो मिलेगी और चैनल पसंद आए तो उसको भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। एलोवेरा जेल बनाने के लिए सबसे पहले हम एलोवेरा की पत्ती ले लेंगे, कट कर लेना है आपको अपने, अगर आपने घर में अपने प्लांट लगा रखा हो तो। और उसके बाद उसमें से ये येलो लिक्विड निकल रहा आप देख सकते हैं। इस येलो लिक्विड को निकल जाने देंगे और उसके लगभग पंद्रह मिनट बाद हम पत्तियों को अच्छे से धो लेंगे और धुलने के बाद हम पत्तियों के किनारों को कट कर देंगे। किनारा कट करने के बाद हम पत्तियों के ऊपर का हिस्सा हम कट करके उसको स्पून के हेल्प से सारा जेल निकाल लेंगे। सारा जेल एक बाउल में इकट्ठा कर लेंगे और उसके बाद हम इसको मिक्सी के जार में डाल देंगे और इसको अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे। ब्लेंड करने के बाद हमारा जेल तैयार हो जाएगा। एलोवेरा जेल अब बिल्कुल रेडी है और इसको आप अपने baby की बॉडी पे अप्लाई कर सकते हैं। एलोवेरा जेल बनाने में एक चीज़ का और ध्यान रखिएगा कि मिक्सी का जो भी जार आप यूज़ करें वो बहुत अच्छे से साफ़ होना चाहिए, क्योंकि अगर आपने उसमें मसाला वगैरह पीसा और अच्छे से साफ़ ना किया हो तो एलोवेरा जेल को बनाएंगे, ब्लेंड करेंगे और उसके बाद बच्चे की स्किन पे लगाएंगे तो उससे उसको और ज़्यादा जलन फील हो सकती है, बच्चा काफ़ी परेशान हो सकता है, इसलिए उसकी सफाई का बहुत ध्यान रखिएगा। और एक बात और कहना चाहूँगी कि सर्दियों का मौसम चल रहा है तो बहुत से लोग ये परेशान होते हैं कि सर्दियों में एलोवेरा जेल यूज़ कर सकते हैं बच्चे के ऊपर या नहीं कर सकते हैं। कई कमेंट्स मुझे आए हैं इस पर, तो मैं ये कहना चाहूँगी कि आप यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको ऐसा लग रहा है कि बच्चे को सर्दी ना हो जाए तो आप उसको हल्का सा गुनगुना कर सकते हैं, क्योंकि ये होम मेड है, आपने घर के ही प्लांट से अपने तोड़ा हुआ है और बनाया है, तो उसमें कोई भी परेशानी नहीं होगी बच्चे को। आप हल्का सा गुनगुना करके बच्चे के स्किन पे लगा सकते हैं।
बहुत ज़्यादा गर्म नहीं करना, बस हल्का सा गुनगुना करना है और इससे भी उसको फ़ायदा होगा। अब एलोवेरा जेल जब बनकर तैयार हो जाए आपका, तो उसको आप अपने बच्चे की पूरी बॉडी पे अप्लाई कर सकती हैं। जहाँ भी आपको लग रहा है कि रैशेज़ हैं या स्किन रेड हो रही है, वहाँ आप उस जगह पे उसको अप्लाई करिए और हल्के हाथों से आप मसाज करते हुए लगा के छोड़ दीजिए। इससे जो रैशेज़ हो गए हैं वो कुछ दिन में धीरे-धीरे सही हो जाएंगे, क्योंकि एलोवेरा एक बहुत ही अच्छी चीज़ होती है और मैंने इसे घर में ही बनाना आपको बताया है, कोई भी मार्केट वाला प्रोडक्ट आपको नहीं लेना है। लेकिन अगर आप फिर भी डर रहे हैं कि आपके बच्चे को कहीं ये नुकसान ना करे, आ, कहीं सूट ना करे, तो आप बच्चे की बॉडी के कहीं भी थोड़े से एरिया में या पैर का हिस्सा आप ले सकते हैं, थोड़े से एरिया में आप लगा के इसको देख सकते हैं थोड़ी देर तक कि कोई नुकसान नहीं कर रहा, तो आप उसे बच्चे की बॉडी पे अप्लाई कर सकते हैं और ये धीरे-धीरे आपके बच्चे की जो भी रैशेज़ हैं वो सब सही कर देगा। और जो मेरा दूसरा तरीका है वो मैं बता रही हूँ कि आप बच्चे की बॉडी पे नारियल का तेल भी लगा सकते हैं और नारियल का तेल भी आप हंड्रेड परसेंट नेचुरल वाला ही लीजिएगा, जो कोल्ड प्रेस ऑयल आता है वो आप लीजिएगा, वर्जिन ऑयल, तो वो एकदम नेचुरल रहेगा और नुकसान नहीं करेगा। और उससे भी बच्चे की एलर्जी में जो स्किन एलर्जी हो जाएगी या रैशेज़ हो गए उस समय बहुत ज़्यादा फ़ायदा करेगा। अब आप कुछ बातें ये भी जान लीजिए कि आपके बच्चे को एलर्जी हो क्यों गई है, उसकी क्या-क्या वजह हो सकती है, जिससे आप उस चीज़ों को सुधार लीजिए और आपके बच्चे को आगे से कोई भी एलर्जी वगैरह ना होने पाए। तो सबसे पहले जो कारण होता है कि जब बच्चा होता है तब तो एकदम सही रहता है, लेकिन पता चलता है कि होने के दो चार दिन बाद या एक हफ्ते बाद उसको अचानक से पानी जैसे महीन महीन से दाने निकलने लगे या रेड रेड सी हो गई है स्किन, तो इसकी क्या वजह होती है, बच्चा इसमें बहुत ज़्यादा परेशान भी होता है। तो इसकी मेन वजह ये हो सकती है कि जो आप ऑयल बच्चे के लिए यूज़ कर रही हैं वो उसको सूट ना कर रहा हो, और या वो बहुत ज़्यादा गर्म हो। अगर गर्मी का मौसम है तो बहुत ज़्यादा गर्म ऑयल आप मत यूज़ करिएगा। गर्मियों के मौसम में आप कोकोनट ऑयल का यूज़ कर सकती हैं या हिमालय बेबी ऑयल का यूज़ कर सकती हैं, मामा अर्थ बेबी ऑयल का यूज़ कर सकती हैं। ये सब ऑयल ऐसे हैं जो किसी भी मौसम में आप यूज़ कर सकती हैं, नुकसान नहीं करेगा। लेकिन जैसे सरसों का तेल है या डाबर लाल तेल है, कुछ तेल ऐसे होते हैं जो बादाम का तेल है, कुछ तेल ऐसे होते हैं जो ज़्यादा गर्म होते हैं और गर्मियों के मौसम में कुछ बच्चों के ऊपर ये सूट नहीं करते हैं। कोई ज़रूरी नहीं कि हर बच्चों के ऊपर ऐसा हो, लेकिन कुछ बच्चों के ऊपर, कुछ बच्चों की स्किन में ये सूट नहीं करते हैं। तो इस चीज़ का भी आप ध्यान रखिए। अगर आपको ऐसा लग रहा है तो आप तुरंत दूसरा ऑयल चूज़ कर लीजिए, आप अपने डॉक्टर से पूछ सकती हैं। अगर उस वजह से baby को एलर्जी हुई हो तो वो जब आप ऑयल चेंज कर देंगी तो वो धीरे-धीरे सही हो जाएगी। और दूसरी चीज़ ऐसी होती है कि बच्चे बहुत छोटे होते हैं, आ, जैसे कि ज़ीरो मंथ का baby है या थ्री फोर मंथ तक का, जब भी वो करवट नहीं ले पाते हैं खुद से और एक ही पोजीशन में बहुत देर तक लेटे रहते हैं, तो उनकी जो ये पीछे बैक का हिस्सा होता है गर्दन वाला, यहाँ पे या पीठ वाले एरिया में, इस सब जगह पे बच्चे को अक्सर रेड रेड सा हो जाता है या दाने निकल आते हैं। वो इसी वजह से होता है कि वहाँ पे पसीना इकट्ठा होता है, बच्चा सीधा बहुत देर तक लेटा रहता है एक ही पोजीशन में, तो इस वजह से भी बच्चे को एलर्जी हो जाती है पसीने की वजह से और और बच्चे को रैशेज़ हो जाते हैं। तो आपको ये ध्यान रखना है कि आपको अपने बच्चे की पोजीशन थोड़ी थोड़ी देर पे चेंज कराते रहना है, ताकि एक ही जगह वो ना लेटा रहे एक ही पोजीशन में और पसीना ना इकट्ठा होने पाए। और दूसरी वजह ये हो सकती है कि आप बच्चे को बहुत ही ज़्यादा कपड़े पहना रही हैं, जैसे कि ठंड के मौसम में अगर बच्चे को एलर्जी हो रही है, दाने निकल रहे हैं, तो उसकी एक वजह ये भी हो सकती है कि आप बच्चे को बहुत ही ज़्यादा कपड़े पहना रही हैं, तो इस वजह से भी बच्चे को अंदर काफ़ी पसीना आ जाता है। आपको लगता है कि ठंड है, बच्चे को तीन चार कपड़े एक साथ पहना दें, तो आपको ऐसा नहीं करना है। और बहुत ही ज़्यादा फिट कपड़े भी नहीं पहनाने हैं, बच्चे को कंफर्टेबल कपड़ा पहनाना है जिससे बच्चे को बहुत ज़्यादा अंदर पसीना ना आए और इस वजह से बच्चे को एलर्जी ना हो। और बच्चे के जब डायपर एरिया में अक्सर रैशेज़ हो जाते हैं, बच्चे इसमें बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं क्योंकि बच्चे थोड़ी थोड़ी देर पे टॉयलेट करते हैं और जब वहाँ पे रैशेज़ रहते हैं तो जब वो टॉयलेट करते हैं गीला लगता है, गीलापन, तो उस टाइम पे उनको बहुत ही ज़्यादा जलन सी फील होती है, बहुत ही बच्चों को परेशानी होती है। तो इसकी एक मेन वजह ये हो सकती है कि आप उस जगह को अच्छे से क्लीन ना करती हूँ, आप उसकी सफाई का ध्यान ना रखती हूँ। तो आप बच्चे का डायपर को बहुत ही ज़्यादा देर तक ना लगा के रखें और जब भी आपको बच्चे के डायपर को चेंज करना हो तो हल्के गर्म पानी से आप उस हिस्से को धो दें और उसके बाद आप उस जगह की स्किन को आप किसी भी एक साफ़ और कॉटन के कपड़े से उसको अच्छे से ड्राई करके ही तब दूसरा डायपर लगाएं, तो उस जगह पे बिल्कुल भी रैशेज़ नहीं होगा। इन सभी छोटी-छोटी चीज़ों का अगर आप ध्यान रखेंगी तो आपके बच्चे को स्किन एलर्जी बिल्कुल भी नहीं होगी। और जहाँ तक मेरा ये सजेशन है कि इतने छोटे बच्चे को कोई भी मेडिसिन वगैरह ना लगाएं तो अच्छा है। ये घरेलू तरीके से आप अपने बच्चे को सही करने की कोशिश करें और इन सब चीज़ों का ध्यान रखें जो भी मैंने बातें बताई हैं, तो आपके बच्चे को स्किन एलर्जी नहीं होने पाएगी। अगर मेरी ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ इसको लाइक करिए और चैनल पर नया है तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा।